हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद AK47 पे। दोस्तों 27 अक्टूबर का एग्ज़ाम जो है वो बीत चुका है और 28 आज 28 तारीख है और इस, इसका भी एग्ज़ाम बीत चुका है। तो 27 तारीख का जो एग्ज़ाम था उसको आज हम एनालिसिस करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर है रवि सिंह, उन्होंने कमेंट के माध्यम से अपने क्वेश्चन को शेयर किया हुआ है, तो वही आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए हम चलते हैं सीधे अपने पहले प्रश्न पर। दोस्तों हमारा सबसे पहला प्रश्न यही है, म्यांमार में किस धर्म के लोगों की संख्या सबसे अधिक है? तो म्यांमार में जो है वो बौद्ध धर्म के लोगों की संख्या सबसे अधिक है। रिपोर्ट सन 2014 के अनुसार म्यांमार में 88% जो है जनसंख्या वो बौद्ध धर्म की है। अगला प्रश्न है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? जो तो दोस्तों ये जो है वो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में वर्णित है। अगला प्रश्न है, एलईडी का फुल फॉर्म क्या है? तो एलईडी का फुल फॉर्म जो है वो लाइट इमिटिंग डायोड है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी योजना सन 2014 में शुरू हुई थी? तो दोस्तों ये ऑप्शन बेस क्वेश्चन हो गया, तो इसका ऑप्शन में था स्वच्छ भारत अभियान, क्योंकि सन 2014 में तो बहुत सी योजनाएं आई हुई हैं, तो इसका ऑप्शन में था स्वच्छ भारत अभियान, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वच्छ भारत अभियान। अगला प्रश्न है, बीइंग गांधी पुस्तक के लेखक कौन है? तो बीइंग गांधी पुस्तक के लेखक जो है वो है पारो आनंद। अगला प्रश्न है, आवृत्ति का मात्रक क्या है? तो आवृत्ति का मात्रक जो होता है वो हर्ट्ज होता है। अगला प्रश्न है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर पुरस्कार जो है वो दोस्तों वो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पुलित्जर पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी, ये 1917 में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, पैरा स्विमिंग में अर्जुन अवार्ड में से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया था सुयश जाधव को। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा कब दिया था? तो इंदिरा गांधी ने जो गरीबी हटाओ का नारा दिया था ये दिया था 1971 में। अगला प्रश्न है, मार्ले मिंटो सुधार कब आया था? तो जो तो दोस्तों जो ये मार्लो मिंटो सुधार ये 1909 में आया हुआ था, इसी को भारत परिषद अधिनियम भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करता है। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति किस अनुच्छेद में है तो अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति है। अनुच्छेद बावन में यही कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अगला प्रश्न है, हॉकी के जादूगर के उपनाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों हॉकी के जादूगर के नाम से मेजर ध्यानचंद्र जी को जाना, जाना जाता है। खेल दिवस भी इन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो है वो 7 अगस्त को मनाया जाता है और 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाए जाने की भी घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार को पढ़ लीजिएगा, अगस्त माह का दिवस जितना है आप उसको पढ़ कर जाइएगा, आपको निश्चित ही एग्ज़ाम जो है, एग्ज़ाम में क्वेश्चन इन सब टॉपिक से देखने को मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने 26 तारीख के एग्ज़ाम के एनालिसिस की। तो चलिए हम चलते हैं अपने सीधे 26 तारीख के प्रश्न पर। दो हज़ार अठारह का चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया, ये दिया गया है जेम्स पी एलिसन को दिया गया है। अगला प्रश्न है, पाँच बार बिलियर्ड्स जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? दोस्तों इसका राइट आंसर मुझे तो नहीं पता है, यदि आपको पता है तो आप आंसर कमेंट में दे सकते हैं अपना। अगला प्रश्न है, नागालैंड और म्यांमार के बीच कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो ये पहाड़ी जो है, नागा की पहाड़ी जो है वो नागालैंड और म्यांमार के बीच स्थित है। अगला प्रश्न आया था, थोलू बोलमत्ता त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? थोलू बोलमत्ता त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है, अप्रैल सन 2021 तक सबसे कम उम्र के राज्यपाल कौन है? तो इसका राइट आंसर जो है वो तमिलिसाई सुंदरराजन जो है वो सबसे कम उम्र के अभी तक के राज्यपाल हैं। अगला प्रश्न है, भूसी झील कहाँ स्थित है? तो ये भूसी झील जो स्थित है वो महाराष्ट्र में स्थित है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों, कार्टिसोल या तनाव हार्मोन्स कहाँ से स्रावित होता है? दोस्तों इसका भी आंसर राइट आंसर नहीं मिला, मिल पाया है। मैंने गूगल पर भी सर्च किया, वहाँ से भी नहीं मिल पाया। यदि आपको इसका आंसर राइट पता है तो आप कमेंट में इसका आंसर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सन 2019 का फ्रांस का सिविलियर डीएल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया है ए एस किरण कुमार को दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कौन सी चट्टान पानी में तैरती है? इसका भी राइट आंसर नहीं मिल पाया दोस्तों गूगल करने से भी। यदि आपको पता है तो आप भी इसका आंसर कमेंट में दे सकते हैं। अगला प्रश्न आया था दोस्तों, बेसेल मापदंड सिद्धांत किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है खतरनाक अपशिष्ट पदार्थों की सीमा पार निष्कासन से जो है वो संबंधित है बेसेल मापदंड सिद्धांत। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है सन 2019 का first class order of Zayed द्वितीय पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया है नवदीप सिंह पुरी को दिया गया। अगला प्रश्न है, मोपिन त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया मनाया जाता है अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों कि सबसे कम जिला वाला राज्य कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा। यदि यहाँ पे दोस्तों यदि आपसे पूछ लिया जाए कि केंद्र शासित प्रदेश में, तो इसका राइट आंसर हो जाता लद्दाख, क्योंकि लद्दाख में भी दो ही जिले हैं। अगला प्रश्न आया था दोस्तों, मिसेज फनी बोन्स किस अभिनेता के पुस्तक है? ये तो ये पुस्तक जो है ये ट्विंकल खन्ना ने लिखा है। किसने लिखा है? तो ट्विंकल खन्ना का पुस्तक जो है मिसेज फनी बोन्स जो है वो पुस्तक ट्विंकल खन्ना का है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों, आठ परसेंटेज एसिटिक एसिड के विलयन को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सिरका को, जो कहा जाता है वो आठ परसेंटेज एसिटिक एसिड विलयन को सिरका कहा जाता है। अगला प्रश्न आया था दोस्तों, सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो जो सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है वो बैटरी में किया जाता है। अगला प्रश्न है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो नाबार्ड की स्थापना जो हुई थी वो उन्नीस सौ में हुआ था। अगला प्रश्न है, पुलिस और जेल किस सूची के अंतर्गत आता है? तो पुलिस और जेल जो है वो राज्य सूची के अंतर्गत आता है। अगर दोस्तों हम मैथ बात करते मैथ की बात करते हैं अपने मैथ पोर्शन की, तो मैथ पोर्शन में काम समय से दो क्वेश्चन आया, काम समय से दो प्रश्न आया हुआ था, सी I S I से तीन क्वेश्चन आया हुआ था और डी आई से जो आया था वो चार क्वेश्चन आया था। और क्षेत्रफल और आयतन, क्षेत्रफल और आयतन से भी चार प्रश्न आए हुए थे। चाल समय दूरी से दो क्वेश्चन आया हुआ था, नाव नदी से भी दो क्वेश्चन आया, आया हुआ था। यदि दोस्तों आप इतने टॉपिक को तैयार कर लेते हैं तो आप आराम से सत्रह अट्ठारह क्वेश्चन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम अपनी रीजनिंग पोर्शन की, तो रीजनिंग में जो आया था वो कथन निष्कर्ष से दो प्रश्न आया हुआ था, वेन आर एक से एक क्वेश्चन आया हुआ था और सीरीज, सीरीज से चार प्रश्न आए हुए थे, कोडिंग डिकोडिंग से भी चार प्रश्न आए हुए थे। अब बैठक, बैठक व्यवस्था जो है उससे दो प्रश्न आए हुए थे। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन वाले घंटे को भी दबा लीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।